आज की इस वीडियो में बाय का सभी प्रयोग सीखेंगे। बाय का यूज मल्टीपल तरीके से किया जाता है। अंग्रेजी में एक वर्ड है बाय और इसका प्रयोग अलग-अलग तरीके से करते हैं। यहाँ पर देखिए बाय का मतलब है से, पेशा से, के द्वारा, तक, खुद से, से, बगल में, के हिसाब से, कुछ करके, के द्वारा, मतलब अलग-अलग तरीके से करते हैं। तो इस वीडियो में बाय का सभी प्रयोग सीखेंगे। बाय से बनने वाले जितने भी सेंटेंसेस होंगे, जितने भी कॉन्सेप्ट्स होंगे, जितने भी एग्जाम्पल्स होंगे, वो सभी पर इस वीडियो में बात करेंगे। तो बाय का मतलब है से, और से का प्रयोग हम करते हैं से वो जन्म से अंधा है, तो ये नेचुरल है। तो सेंटेंस बनेगा ही इज ब्लाइंड, वो अंधा है, बाय बर्थ मतलब जन्म से। यह गलती से हो गया, तो जैसे बोलते हैं ना इट हैपेंड बाय मिस्टेक, आपने कई सारे लोगों के मुंह से सुना होगा बाय मिस्टेक ये हो गया, बाय मिस्टेक उसने ये कर दिया। तो बाय मिस्टेक मतलब गलती से, बाय बर्थ मतलब जन्म से, ऐसे बोलते हैं। बाय, बाय का मतलब है तक, तक के लिए पहले से हमारे पास वर्ड हैं और वो हमारे पास अलग-अलग तरीके से हैं तक के लिए, लेकिन यहाँ पर बाय का मतलब तक होने वाला है। अमन मार्च तक अंग्रेजी सीख जाएगा, तो सेंटेंस फ्यूचर का होना चाहिए। यहाँ ब्रैकेट में लिखा हुआ है फ्यूचर का सेंटेंस होना चाहिए। अगर उसमें तक आया हुआ है फ्यूचर के सेंटेंस में, तब वहां पर बाय प्रयोग करेंगे, अन्यथा तक के लिए टिल भी होता है, तक के लिए अप टू भी होता है, तक के लिए अनटिल भी होता है। तो ऐसे कई सारे शब्द हैं। Aman will learn english, Aman अंग्रेजी सीख जाएगा बाय मार्च मतलब मार्च तक। हम लोग अप्रैल तक एक नया जॉब पाएंगे, we will get a new job by April, इससे बोलते हैं। मैं सात बजे तक वहां पहुंच जाऊंगा, आई विल रीच देयर, मैं वहां पहुंच जाऊंगा बाय सेवन ए एम, सात बजे तक। यहाँ पर ए एम है तो मतलब ये मॉर्निंग की बात है, अगर पी एम रहता तो यहाँ पर इवनिंग का बात होता। वो चार बजे तक यह काम खत्म कर देगा, he will finish this work, वो यह काम खत्म कर देगा बाय फोर पी एम, चार बजे तक। तो बाय का मतलब है तक और पी एम है तो मतलब इवनिंग के चार बजे।
बाय, बाय का मतलब है पास या फिर बोलें तो बगल में। मेरे पास में अंग्रेजी बोलो, speak english, अंग्रेजी बोलो, By me मेरे पास में। रमेश मेरे पास में बैठा था, Ramesh was sitting by me. Ramesh was sitting by me, Ramesh मेरे पास में बैठा था। वो मेरे बगल में काम कर रहा था, he was working by me. He was working by me, वो मेरे बगल में काम कर रहा था। वो हम लोगों के पास में खाना पका रही है, she is cooking food, वो खाना पका रही है। बाय अस, हम लोगों के पास में, हम लोगों के बगल में, ऐसे बोलते हैं। बाय का मतलब है से, लेकिन वहां पर होना चाहिए ट्रांसपोर्ट, कोई भी वाहन की बात हो, जैसे कि बाइक, ट्रेन, बस, ऑटो, ऐसे बात करते हैं, किसी वाहन से हो। जैसे मैं फ्लाइट से दिल्ली जाऊंगा तो सेंटेंस बनाएंगे I will go to Delhi by flight, मैं फ्लाइट से जाऊंगा। वो बस से आया, ही केम बाय बस, वो बस से आया। ये बस, फ्लाइट, ये सब वाहन के अंदर आएगा। और वाहन से जैसे आए तो कोई वाहन से, तो से के लिए जो प्रयोग होगा वो बाय होगा। ऐसे से का मतलब फ्रॉम भी होता है, सो का मतलब, से का मतलब टू भी होता है। कई सारे शब्द हैं, लेकिन सबका सिचुएशन बना हुआ है। इस सिचुएशन में, इस कंडीशन में ये प्रयोग होगा, इस सिचुएशन में, इस कंडीशन में ये प्रयोग होगा। तो इस कंडीशन में वाहन से में बाय प्रयोग होगा। राहुल ट्रेन से जा रहा था, Rahul was going by train. Rahul was going by train, Rahul train से जा रहा था। बाय, बाय का मतलब है पेशा से, पेशा से मतलब बाय। जैसे विराट कोहली पेशा से एक खिलाड़ी है। आप पेशा की बात करते हैं, जैसे कि कोई पढ़ता है या फिर कोई काम करता है, कोई वकील है तो उसका पेशा वकील हो गया, कोई ट्रीटमेंट करता है तो उसका पेशा डॉक्टर हो गया। इस प्रकार से बात करते हैं। तो विराट कोहली खिलाड़ी है तो उसका पेशा क्या हो गया, तो वही हो गया। तो सेंटेंस बनेगा Virat Kohli is a player by profession. Akshay Kumar पेशा से एक एक्टर है, एक अभिनेता है। तो Akshay Kumar is an actor by profession. तो बाय प्रोफेशन मीन्स पेशा से, पेशा से जैसे बोले तो बाय के साथ जो भी पेशा होगा उसका नाम लिखेंगे। यहाँ पर देखिए तो बाय के साथ यहाँ पर बोल सकते हैं कि बाय प्रोफेशन मतलब पेशा से, पेशा से वो क्या है, एक्टर है। तो पेशा से क्या है, तो प्लेयर है। पेशा से टीचर है, पेशा से जो भी होगा इंजीनियर है, तो वो हम लिख देंगे। तो वो पेशा से एक डॉक्टर है, he is a doctor by profession. तो बाय प्रोफेशन मतलब पेशा से वो डॉक्टर है, तो सेंटेंस में बनाएंगे वो एक डॉक्टर है, तो he is a doctor by profession मतलब पेशा से।
वो पेशा से एक नर्स है। She is a nurse, वो नर्स है बाय प्रोफेशन मतलब पेशा से। आप पेशा क्या होता है? जिससे हमारा मुख्य काम होता है, जो हमारा मुख्य काम होता है वो हमारा पेशा होता है। जैसे मुख्य काम क्या हो गया, तो कि कोई डॉक्टर हैं, कोई एक्टर हैं, कोई खिलाड़ी हैं, कोई वकील हैं, तो उसका पेशा हो गया, क्योंकि मुख्य काम उसका जो है वो पेशा हो गया। बाय, बाय का मतलब है के द्वारा, जो सबसे ज्यादा लोग इसे जानते हैं, और इसका मतलब है कि आप समझिए कि पैसिव सेंटेंस में प्रयोग करते हैं। जैसे मोबाइल उसके द्वारा बेचा जाता है, तो यहाँ पर सेंटेंस बनेगा कि मोबाइल इज सोल्ड, मोबाइल बेचा जाता है उसके द्वारा। जब द्वारा आए तो द्वारा के लिए बाय और उसके के लिए हिम आ जाएगा। अगर लड़का है तो हिम, अगर लड़की है तो हर आएगा। तुम्हें अमेरिका मैनेजर के द्वारा भेजा जा रहा है। You are being sent to America, तुम्हें अमेरिका भेजा जा रहा है। बाय मैनेजर मतलब मैनेजर के द्वारा, प्रबंधक के द्वारा। तो इससे बात करते हैं। गली राहुल के द्वारा सजाई जा रही है। The street is being decorated by Rahul. By Rahul means Rahul के द्वारा, By me मेरे द्वारा, बाय यू आपके द्वारा, बाय देम उन लोगों के द्वारा। तो अलग अलग तरीके से हम बोल सकते हैं। अब बाय का मतलब खुद से, मतलब माई सेल्फ, योर सेल्फ, इस प्रकार से मैं खुद एक पत्र लिख सकता हूँ। I can write a letter, मैं पत्र लिख सकता हूँ। बाय माई सेल्फ, मैं खुद लिख सकता हूँ, मतलब खुद से लिख सकता हूँ। वो खुद से खाना बनाता है। ही कुक्स फूड, वो खाना बनाता है या पकाता है। बाय हिमसेल्फ, खुद से। रोहित खुद से खेत का काम करता है। तो रोहित डज, रोहित करता है फील्ड वर्क मतलब खेत का काम, बाय हिमसेल्फ खुद से। अब ये जब आप किसी नाउन से प्रोनाउन जब आप बनाते हैं तो उसमें कुछ ऐसे होते हैं जैसे कि नाउन अगर हमारा रवि है तो इस रवि का प्रोनाउन ही होता है और ही का ऑब्जेक्टिव केस हिम होता है और इसी का रिफ्लेक्सिव केस हिमसेल्फ होता है, जो यहाँ पर इस प्रकार से प्रयोग हुआ है। अब बाय का मतलब एक एक करके बोले या दिन प्रतिदिन बोले या साल दर साल बोले, इन सभी के लिए भी आप बाय प्रयोग करते हैं। जैसे एक एक करके अंदर आओ, तो एक एक करके अंदर जाओ तो गो इनसाइड, अंदर जाओ, वन बाय वन मतलब एक एक करके, तो यहाँ पर बाय का प्रयोग हुआ है। साल दर साल वो उन्नति कर रहा है, ही इज प्रोग्रेसिंग, वो उन्नति कर रहा है, ईयर बाय ईयर मतलब साल दर साल।
बाय का मतलब है के हिसाब से, जैसे बोलते हैं आम किलो के हिसाब से बेचा जाता है, तो mangoes are sold by the kilogram. केला दर्जन के हिसाब से बिकता है, banana is sold by a dozen. यहाँ पर बनाना से पहले आप चाहें तो द बनाना कर सकते हैं। बाय का मतलब है किसी की राशि, मतलब किसी का दाम घटना या बढ़ना, उसमें भी हम प्रयोग करते हैं। जैसे चावल का दाम, चावल का दाम घट गया, द प्राइस ऑफ राइस, चावल का दाम वॉज डिक्रीज्ड मतलब घट गया। ये सेंटेंस पैसिव है जो कि वॉज के साथ यहाँ पर we three आ गया है। आटा का दाम बढ़ गया, तो the price of flour was increased, या इंक्रीज्ड भी यहाँ पर we three है, जो कि ये वर्ब है। इंक्रीज मतलब बढ़ना और डिक्रीज मतलब घटना। डिक्रीज की जगह पर आप चाहें तो रिड्यूस भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब बाय का प्रयोग करते हैं समय पूछने के लिए भी। जैसे रवि के घड़ी में दस बजाए, तो it is ten o'clock by Ravi's watch. Ravi का घड़ी में या रवि के घड़ी के अनुसार, ऐसे भी बोल सकते हैं। बोलते हैं आपके घड़ी में कितना समय हुआ या फिर समय कितना हुआ किसी से आप पूछते हैं, तो अंग्रेजी में बोलते हैं what is the time by your watch, या फिर चाहें तो आप योर को हटा सकते हैं तो By watch भी आप कर सकते हैं कि what is the time by watch. अगला वर्ड है वो है बाय, और बाय का मतलब है के द्वारा, लेकिन वहां पर बात हो कम्युनिकेशन की, मतलब बातचीत की। जैसे मैंने पोस्ट के द्वारा पत्र भेजा, मैंने, अ, कोरियर कर दिया, तो सेंटेंस बनेगा I sent you a letter, मैंने आपको एक पत्र भेजा बाय पोस्ट मतलब पोस्ट के द्वारा, स्पीड पोस्ट कर दिया। क्या आप ईमेल के द्वारा पीडीएफ भेज सकते हैं? कुड यू सेंड मी, क्या आप मुझे सेंड कर सकते हैं पीडीएफ मतलब पीडीएफ बाय ईमेल, ईमेल के द्वारा। अगला शब्द है बाय, और बाय का मतलब है कुछ करके। जैसे बोलते हैं ना वो चाय बेचकर पैसे कमाता है, तो he earns money by selling the tea. तो बाय का मतलब हो गया कि कोई काम करके, जब होगा बाय के साथ वी फोर आएगा, जो भी काम होगा वो वी फोर में लिखा जाएगा। तो बाय सेलिंग मतलब बेचकर। रवि मेहनत करके कार खरीदा है, Ravi has purchased a car, Ravi car खरीदा है बाय वर्किंग हार्ड मतलब मेहनत करके, कड़ी मेहनत करके। तो बाय के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर वी फोर आया हुआ है।
सुरेश कपड़े बेचकर घर चलाता है। Suresh keeps his house. Suresh अपना घर चलाता है, रोजी रोटी उसका चलता है। बाय सेलिंग क्लोथ्स मतलब कपड़े बेचकर, तो कोई काम करके या कोई काम कर कर, ऐसे भी बोल सकते हैं। जैसे सेंटेंस में वर्ड फिक्स होता है उसके अनुसार बोला जाता है। अगला है बाय का मतलब आप प्रयोग करते हैं गणित में, जब आप गुना करते हैं भाग करते हैं तो तब भी, जैसे इसे तीन से भाग दो मतलब डिवाइड इट बाय थ्री, इसे तीन से भाग दो। इसे बोलते हैं चार को पांच से भाग दो तो डिवाइड फोर बाय फाइव, चार को पांच से भाग दो, इसे बोलते हैं। इसे नौ से गुना करो तो मल्टीप्लाई इट, इसे गुना करो बाय नाइन, नौ से गुना करो। कोई बोले चार से गुना करे, कोई बोले पंद्रह से गुना करो, तो इसे बोलते हैं। तो so guys, thanks for watching, that's all for today.